shikanji Premix बनाने के लिए इन ताज़े नींबुओं का यूज़ करेंगे। बिना preservative आप इसे छः महीने स्टोर करके रख सकते हैं। फ्लेवर आप अपने मनपसंद इसमें ऐड कर सकते हैं। अब शिकंजी भी सिर्फ एक मिनट में बनके तैयार हो जाएगी, क्योंकि आज इसका Premix हम घर पे ही रेडी करेंगे। इसे बनाने के लिए यहाँ पे मैंने फ्रेश नींबू का इस्तेमाल किया है। सबसे पहले नींबू को अच्छे तरीके से धो लीजिए और धोने के बाद इसे कट करके इसका रस निकालेंगे। तो यहाँ पे मैंने हाथों की हेल्प से ही इसका रस निकाला है। आप देख सकते हैं ये ना बहुत बड़े नींबू हैं और इनमें रस बहुत होता है, तो रस यहाँ पे काफ़ी निकल चुका है। इस रस में अभी बीज हैं, इसे छान लेंगे और साथ ही इसका मेज़र करके रखेंगे कि ये कितना निकला है। तो यहाँ पे मैंने इसे छन्नी में छान लिया है और अच्छे से मैश करके इसका सारा जूस निकाल लिया है। यहाँ पे जितना रस है उसका तीन गुना चीनी हम यहाँ यूज़ करने वाले हैं। किसी भी फैले हुए बर्तन का यूज़ करेंगे। यहाँ पे मैंने थाली यूज़ की है और तीन गुना चीनी यूज़ की है। जितना हमारा जूस है उससे तीन गुना यहाँ पे मैंने चीनी यूज़ की है और इसके अंदर हम इसमें जूस डाल देंगे। जो हमने नींबू का रस निकाला है वो इसके अंदर डाल देंगे। तो कुछ इस तरीके से चीनी को फैला के और इसके ऊपर ये जूस डाल देना है। उसके बाद आप इसे मिक्स कर दीजिए। मिक्स करने के बाद आप देख रहे होंगे चीनी एकदम थोड़ी घुली सी हो जाती है, लेकिन यहाँ पे इसे ड्राई करना है। पंखे में ही ड्राई करना है, धूप में इसे ड्राई नहीं करना है। इसे ड्राई करने में आपको पाँच से छः दिन लगेंगे। तो दो दिन बाद का टेक्सचर मैं आपको दिखाती हूँ। कुछ इस तरीके से ये ऊपर का जो सरफेस है ना, ये एकदम ड्राई हो जाएगा इस तरीके से। लेकिन आप किसी भी स्पैचुला से इसे नीचे से पुल करेंगे तो ये हल्का मॉइस्ट होगा। तो इस तरीके से आपको सारा जितना भी शुगर है ना वो आपको निकाल लेना है थाली में और अगेन इसे सूखने देना है। तो तीन से चार दिन का टेक्सचर कुछ इस तरीके से है और आपको फाइनली मैं आपको छः दिन का टेक्सचर दिखा रही हूँ। इस तरीके से है ना ये एकदम ड्राई हो जाएगा, आपको इसे धूप में ड्राई नहीं करना है। तो यहाँ पे बस इसे जार में ट्रांसफ़र कर लेंगे। अब तो यहाँ पे मैं बिल्कुल बेसिक शिकंजी बना रही हूँ। तो यहाँ पे सिर्फ नमक ऐड किया है, एक चौथाई और एक चौथाई का हाफ मैंने नमक यूज़ किया है। इसे ग्राइंड करके इसका पाउडर तैयार कर लेंगे। ये हमारा बेसिक शिकंजी का जो Premix है वो रेडी है। आप इसे छः महीने स्टोर करके रख सकते हैं। इसमें हमने किसी भी preservative का यूज़ नहीं किया है। आप चाहें तो इसमें ग्राइंड करते वक्त फ्लेवर भी ऐड कर सकते हैं। भुना हुआ जीरा, ब्लैक Salt और पुदीना इसमें ऐड करके आप इससे फ्लेवरफुल भी बना सकते हैं। लेकिन ये मैंने बिल्कुल बेसिक शिकंजी का पाउडर आपके साथ शेयर किया है आप इसे डिहाइड्रेशन में भी यूज़ कर सकते हैं।
और
रेसिपी को ट्राई ज़रूर कर लीजिएगा और मुझे ज़रूर बताइएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। और भी आपको यूनिक recipes देखनी है तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा।